गलती से भी सच नहीं बोलते हमारे प्रधानमंत्री। क्या हकीकत है, सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि सुप्रीम कोर्ट अगर हस्तक्षेप नहीं करती, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं आदेश दिया होता कि ये इलेक्ट्रल बॉन्ड गैर कानूनी है, गैर संवैधानिक है, किसी को पता ही नहीं चलता किसने पैसा दिया, किसको गया है। ये सुप्रीम कोर्ट की बदौलत हुआ है, ये सुप्रीम कोर्ट की वजह से हुआ है। और प्रधानमंत्री ने आखिरी वक्त तक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कहा ये जानकारी मत दो। वो 30 जनवरी तक उन्होंने टाइम मांगा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, ये हमें मंजूर नहीं है, आपको फौरन देना होगा। और इसी के वजह से ये पूरी जानकारी निकली है। ये चार रास्ते जो अपनाए गए थे करप्शन के लिए, घूस के लिए, प्रधानमंत्री द्वारा इलेक्ट्रल बॉन्ड के रास्ते से, चार रास्ते क्या थे? एक तो चंदा दो धंधा लो, दूसरा ठेका लो घूस दो, तीसरा रास्ता हफ्ता वसूली, चौथा रास्ता फर्जी कंपनी। ये चार रास्ते अपनाए गए। 8,200 करोड़ रुपया मिला प्रधानमंत्री को और भारतीय जनता पार्टी को। और आज प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि मेरे वजह से ये सब जानकारी आई है। अरे ये सुप्रीम कोर्ट की वजह से आया है, आपकी वजह से नहीं। आपने तो पूरी प्रयास की ये जानकारी नहीं आने के लिए।